दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप Instagram में मल्टीपल अकाउंट चला रहे हैं, मतलब कि एक से ज़्यादा अकाउंट आप चला रहे हैं और उस अकाउंट को आपको लॉग आउट करना या रिमूव करना तो कैसे करेंगे, तो इसके बारे में आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं। सिंपली आपको ये जो Instagram दिख रहा है इसको ओपन कर लेना है। ओपन कर लेने का सबसे नीचे में आपको अकाउंट दिख रहा होगा, जैसे कि अकाउंट यहाँ पर आप देख सकते हैं। सिंपली यहीं पर जाना, आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक कर लेने के बाद सबसे ऊपर में आपको देखिए अकाउंट का यूज़र नेम दिखाई दे रहा होगा। सिंपली यहीं पे जाना, आपको क्लिक कर लेना है। और क्लिक कर लेने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जितने भी अकाउंट मैंने ऐड किए हैं वो सारे यहाँ पर आ चुके हैं। और उसके बाद आप बहुत ही आसानी से समझ सकते हैं कि कितने अकाउंट इसमें ऐड हैं। और इस अकाउंट को अगर आपको रिमूव करना है या लॉग आउट करना है तो कैसे आप करेंगे, तो सिंपली आपको जिस अकाउंट को भी लॉग आउट करना है उस पर क्लिक कर लेना है। तो चलिए, जैसे कि मेरा ये ये अकाउंट है बिहारी विलन, तो इस पर हम क्लिक करते हैं। और क्लिक करते ही ये देखिए मेरा अकाउंट लॉगिन हो चुका है। और उसके बाद ये अकाउंट मेरा भी एक्टिव है इस Instagram एप्लीकेशन पे। तो उसको लॉग आउट करना है तो सबसे ऊपर में आपको दिख रहा होगा थ्री डॉट लाइन, सिंपली यहीं पे जाएंगे, क्लिक कर लेंगे। क्लिक कर लेने के बाद यहाँ पर आपको सेटिंग दिख रहा है, यहीं पर जाएंगे, क्लिक करेंगे। क्लिक कर लेने के बाद सबसे नीचे में हम जाते हैं और उसके बाद यहाँ पर देखिए लिख रहा है लॉग आउट बिहारी विलन और उसका लिखा है लॉग आउट ऑल अकाउंट। अगर हम सारे अकाउंट को एक साथ लॉग आउट करना चाहते हैं तो सिंपली सबसे नीचे वाले अकाउंट पर जाके क्लिक करेंगे, या सिर्फ इस सिंगल अकाउंट को हम लॉग आउट करना चाहते हैं तो ये जो आपको लॉग आउट बिहारी विलन दिख रहा है यहीं पर जाना, आपको क्लिक कर लेना है। तो चलिए हम क्लिक कर लेते हैं। और उसके बाद यहाँ पर आप देखिए लॉग आउट हो रहा है और उसके बाद ये मेरा अकाउंट यहाँ से लॉग आउट हो चुका है। तो चलिए हम आपको दिखाते हैं हुआ या नहीं। तो सबसे ऊपर जाएंगे और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो मेरा तीन अकाउंट था पहले, अब दो अकाउंट बचा है, मतलब कि मेरा एक अकाउंट लॉग आउट हो चुका है। इसी तरह से अगर आप दूसरे अकाउंट का भी लॉग आउट करना चाहते हो तो सिंपली इस पर जाके क्लिक करेंगे। क्लिक कर लेने के बाद सिंपली वही प्रोसेस है, कोई दूसरा प्रोसेस नहीं है। थ्री डॉट लाइन ऊपर जो आपको दिख रहा है सिंपली यहीं पे जाना, क्लिक कर लेना है। उसके बाद ये जो सेटिंग दिख रहा है सिंपली यहीं पे जाना, क्लिक कर लेना है। और उसके बाद सबसे नीचे में ही वही चीज़ हो गया, सिंगल अकाउंट आपको लॉग आउट करना है या all account log out log out करना है। तो सिंपली मुझे एक अकाउंट लॉग आउट करना है तो सिंपली हम यहीं पे जाएंगे और क्लिक करेंगे। और क्लिक करने के साथ ही यहाँ पर देखिए मेरा अकाउंट ये लॉग आउट हो चुका है। और उसके बाद यहाँ पर मेरा अब सिंगल एक अकाउंट बच गया है। और अगर हम ऐड भी करना चाहते हैं तो सिंपली यहाँ पर जाके फिर से ऐड कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको समझ में आ चुकी होगी। अगर समझ में नहीं आया है तो इस वीडियो को एक बार फिर से देखिए। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई दूसरी वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है। तो मिलते हैं दोस्तों किसी नेक्स्ट वीडियो में। और अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।